जय दादी के दोस्तों, कहानी Brahspati war की। एक गांव में एक गरीब ग्वालिया को छोरो थो, बिके बाप को नहीं थो। बे दोनों माँ बेटा गांव में अकेला ही रहा करता था। वो लोगों की गायां चराने के लिए जंगल में जाया करतो थो। एक दिन वो गायां चरा रहो थो, जना बृहस्पति भगवान भी से मिलना आया और बोलिया कि मैं तेरी गायां चरा दिया करसूं, तू मेरी धोती धो दिया कर और मने नुहा दिया कर। तो वो बोलियो कि मैं थाने नुहा भी देस्यूं और थारी धोती भी धो देस्यूं और गायां भी चरा देस्यूं। जना बोलियो कि बोले बे बोलिया कि ठीक है। तो वो बाना नुहा दियो, नदी के किनारे ले जाकर रगड़ कर नुहा दियो और बाकी धोती भी धो दियो। जना बृहस्पति महाराज बोलिया कि जो मने नुआवे मैं भी कई घरा जिम्मा जिम्या करूँ। जना वो बोलियो कि ठीक है, कोई बात कोनी, मैं घरा जाकर आपकी माँ ने बोल का हूँ। आपकी आपका घरा गयो और आपकी माँ ने बोलियो कि माँ आज बटाऊ जीमना आसी जिको तू जिमा दिए। तो भी की माँ बोली कि ठीक है, लेकर आजा बटाऊ ने। तो वो आपका घरा बृहस्पति भगवान ने लेकर गयो। जना भी की माँ चार रोटी बना रखी थी और करेले को साग बना रखी थी। तो बेटा ने बोली कि दो तो आना दे दे और दो में से एक एक रोटी आपा खा ले सा। जना बाना थाली में गाल कर दो रोटी और करेला को साग दियो। तो बृहस्पति भगवान बोलिया कि अया को भोजन कुण देवे है, करेला को साग और रोटी। तो बोलियो महाराज मारे तो आँखा ही टोटा पड़ रहा है, तो थे यो ही जीम लियो। जना बृहस्पति महाराज वो करेला की सब्जी और रोटी जीम लिया। दो रोटी जीम कर बोलिया कि मने तो मेरो तो पेट भरियो को नहीं, मने और रोटी दे। तो बाबी की माँ बे दो रोटी भी बाना और दे दी। जना बे चारू रोटी खाकर और बृहस्पति जी महाराज पानी पी लिया और बोलिया कि एक काम कर, तू नौ तरह का नाज पसारी की दुकान से लेकर आजा। जना वो गयो और दुकान से नौ तरह का नाज लेकर आ गयो और लेकर आकर और बान का हाथ में दे दियो। जना बे बोलिया कि तेरे घर का कोई कोने में ये नौ तरह का नाज दबा दे। वो जिया ही नौ तरह का नाज दबायो, बठे नौ घड़ा हीरा जवाहरात का भरेड़ा निकलिया, धन दौलत का भरेड़ा नौ घड़ा निकलिया। तो वो देखकर बहुत खुश होयो और आपकी माँ ने आकर बतायो। जब माँ बाना देखी जिया ही बाहर ना आई तो देखी कि बृहस्पति महाराज पीले घोड़े पर चढ़कर और जाना लग जना बे दोनों माँ बेटा बाका पीछे भाग्या और बाका पाँव पकड़ लिया। तो बे बोलिया मैं तो तने बहुत धन देखा आई हूँ कि थे इसे राजी को नहीं होया। बोलिया महाराज थे तो मैंने बहुत दिया हो और मैं इसे बहुत राजी हो गया हाँ, मगर थे या तो बताओ कि थे कौन हो और माने तो धन कहीं देखा जा रहा हो, और अगर बाद में मैंने थारी सेवा पूजा करनी होसी तो मैं कहीं करेंगा, यो माने बता कर जाओ। जना बे बोलिया कि मैं बृहस्पति भगवान हूँ, मैं तना यो आशीर्वाद देना आयो थो और मैं यो धन धन दौलत तना दियो हूँ। अगर तू मेरी सेवा पूजा करनी चाहे है तो Brahspati war का दिन पीला कपड़ा पहनकर, पीला ही धान से, पीली हल्दी से, पीला फूल लेकर और जल के लोटे में पीली हल्दी गालकर और केले की पूजा करेगी तो तने धन धान्य से तेरो घर भरियो रहोगो। और भी दिन पीला ही धान को अगर तने दान भी करनो हो तो पीला ही धान को दान भी करिए, पीला ही वस्त्र पहनिए। इस तरह से Brahspati war का दिन हर चीज़ पीली ही दिए, पीली ही खाए, तब मैं खुद खुश हो जाऊंगा। यह सुनकर बा लुगाई बहुत खुश हुई और भी दिन का बाद सब बा लुगाई हमेशा Brahspati war ने पीला वस्त्र पहनकर, पीला पीलो नाज लेकर, लोटे में जल की हल्दी गालकर, पीला फूल लेकर और केले की पूजा करया करती गुड़ से, और जो भी खानो खाती वो भी पीलो ही भोजन करया करती। तो बिका घर में खूब सुख सौभाग्य हो गयो और घर में धन धान्य से बिको घर भरपूर हो गयो। हे बृहस्पति महाराज, जैया भी छोरे ने और बिकी बेटे की बिकी माँ ने दियो धन धान्य दियो, भैया सब ने दिए, कहते न सुनते न हुकारे बढ़ते न आपका सारा परिवार ने। बोलो बृहस्पति भगवान की जय।